आजकल आप लोग देख रहे होंगे कि हमारे देश में और दुनिया भर में एक मुद्दा, एक मामला काफ़ी चर्चा में बना हुआ है, वो है चैट जीपीटी का। तो आज हम लोग इसके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए ये टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। और आप देखिए, यहाँ तक कहा जा रहा है इसके बारे में कि जो दिमाग है मानव का, हमारा जो दिमाग ना, कहीं इसका इसका स्थान ना ले ले चैट जीपीटी। अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे होंगे, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे होंगे, या आप लोगों ने देखा होगा स्कूल टाइम में, कॉलेज टाइम में आपको एक क्वेश्चन दे दिया जाता है और आपसे कहा जाता है कि 200 शब्दों में इसका आंसर लिखिए। तो अगर आप लोग देखिए इससे कह दें, चैट जीपीटी से कह दें कि आप इस टॉपिक पर एक निबंध लिखिए, इतने शब्दों में लिखिए, कहा जा रहा है कि बड़े सटीक तरीके से आप देखेंगे वो निबंध लिखकर आपको दे देगा, आपके सामने रख देगा। अभी आप देखते हैं गूगल पर आप लोग सर्च करते हैं, आपके सामने बहुत सारी जानकारी उपलब्ध हो जाती है, उसमें आप लोगों को जो सही जानकारी रहती है उसे लेना होता है। लेकिन यहाँ अलग है, आप जो कहेंगे वही सटीक रूप में आपके सामने लेके रख देगा। और आप सभी जानते हैं कि जब इस तरह का कोई टेक्नोलॉजी आती है तो उसके दोनों पहलू होते हैं, अच्छी भी होती है, खराब भी होती है। अब आप उसका उपयोग किस तरह से करना है आप लोगों पर निर्भर करता है। और आप आप देखिए कि आपके घर में बच्चे होंगे तो अब वो शिक्षक की तरह एक तरह से एक काम करेगा, आने के बाद क्या करेगा, शिक्षक की तरह काम करेगा। और आप देखिए कि कई कंपनियों पर, कंपनियों को अपने ऊपर खतरा भी दिख रहा है। जो सर्च इंजन आप लोग देखते हैं ना, गूगल, जो आप देखते हैं कि, कि आज के समय में दुनिया का राजा बना हुआ है, कहा जा रहा है कि उसकी बादशाहत है ना, जो राजागिरी है ना, वो भी खत्म हो जाएगा। और इसीलिए गूगल भी इस बात का पूरी तरह से एहसास भी कर रहा है और इसी कारण उसने हाल ही में चैट जीपीटी के जैसा ही अपना खुद का एक चैट बॉट लॉन्च करने की बात भी कही है। चलिए तो इसके बारे में जान लेते हैं। एक तो आप लोगों ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में जाना होगा और इसमें आप देखिए कृत्रिम एक तरह से बुद्धिमत्ता आप लोग कह लीजिए इसे, ठीक है, यानी कि सोचने का कृत्रिम तरीके से बनाई गई बुद्धि आप लोग कहिए इसे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए तैयार ये chatbot आपके किसी भी प्रश्न का उत्तर दे सकता है, कोई भी प्रश्न हो। और ये चैटबॉट ऐसा कंटेंट लिख सकता है जो बहुत ही सटीक होता है और इंसानों के लिखे जैसा ही प्रतीत होता है। इसे ओपन ओपन एआई नाम की कंपनी ऑपरेट कर रही है और जिस हिसाब से यह इंसानों जैसा जवाब देने लगा, उससे गूगल की परंपरागत सर्च इंजन पर असर पड़ना स्वाभाविक बात है। और आप देखिए, जब आपको सटीक आंसर मिल रहा है जो चाहिए, तो आप लोग ढूंढने की कोशिश क्यों करेंगे? पहले आप देखते थे कि आप लोगों ने देखा होगा हर किसी के पास मोबाइल नहीं था, हर किसी के पास कैलकुलेटर नहीं होता था, तो आपने देखा वो वो पेन देखता था, पेज देखता था, उस पर पूरा अपना हिसाब लगाता था। अब आप देखिए आपके पास सभी सुविधा हो गई तो आप लोगों ने वो भूल गए। तो इसी तरह से आप देखिए अगर सटीक आपका जवाब मिलने लगा तो गूगल को भी लोग भूल जाएंगे। और इसलिए गूगल ने भी अपना एआई आधारित चैटबॉट लॉन्च किया है और जिसका नाम रखा है बार्ड एआई। और अभी बार्ड एआई आम पब्लिक के लिए उपलब्ध नहीं है, कुछ खास लोग ही इसकी टेस्टिंग कर रहे हैं और जल्दी इसे पब्लिक यूज के लिए ओपन कर दिया जाएगा। और गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई ने बताया कि गूगल पिछले दो साल से आर्टिफिशियल सर्विस पर काम कर रहा था और language model for dialogue application के जरिए गूगल बार्ड का आना संभव हो सका है। और यहाँ मन में एक और सवाल उठना स्वाभाविक सी बात है कि दोनों में फर्क क्या होगा। दरअसल चैट जीपीटी के चैट बोट में बहुत सारी जानकारी यानी कि आर्टिकल्स, बुक्स, कंजर्वेशन आदि पहले से डेटा सेट की तरह भरा गया है और उसके बाद यह चैट बोट इन डेटा का यूज करके प्रश्नों की भाषा और पैटर्न के हिसाब से जवाब देना सीखता है। एक बार जब यह काफ़ी सारी भाषा और जानकारियाँ सीख लेता है तो यह बिना किसी मानव की मदद के ही प्रश्न का पर तुरंत जवाब जनरेट करने लगता है। और जैसे आपने पूछा कि मौसम का हाल क्या है, तो यह जवाब दे सकता है कि आज धूप है, आज का तापमान बत्तीस डिग्री है और आज मौसम गर्म है। कुल मिलाकर अगर आप देखें तो चैट जीपीटी की अपनी मशीनी बुद्धि है जो पूछे जाने वाले प्रश्नों को नेचुरल तरह से समझ सकती है और इसका जवाब भी इसी भाषा में दे सकती है। और इसे आप देखें, बुद्धि को ट्रेंड करने के लिए ट्रांसफार्मर एल्गोरिदम यूज किया जाता है और यह ट्रांसफार्मर एल्गोरिदम जिस प्रोग्राम के हिसाब से काम करता है उसे न्यूरल नेटवर्क कहते हैं और यह नेटवर्क मानव मस्तिष्क की नकल उतारने के लिए बनाया गया है। और इस जवाब और इस जवाब देने की पूरी कला को जीपीटी यानी कि जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफार्मर कहा जाता है। और एक खास बात आप लोग याद रखिएगा, एलेक्सा और सिरी जैसी अन्य चैटबॉट्स के उलट चैट जीपीटी इंटरनेट से कोई सूचना नहीं ले सकता है और बाहरी जानकारी तक इसकी बिल्कुल पहुंच नहीं है, और जिसके चलते यह उसी डेटा का प्रयोग करता है जो इसे ट्रेंड करते समय दिया गया हो। अब आप देखिए कि आपको किताबें पढ़ाई जाती हैं और उन्हीं में से आपको आंसर आता है, उसी में से क्वेश्चंस पूछा जाता है और आंसर आप लोग लिख पाते हैं। अगर आपको नहीं पढ़ाई जाए तो कहाँ से आप लोग आंसर दे पाएंगे? तो इसके साथ भी यही है।
अगर आप चैट जी जीपीटी से कोई करंट का सवाल पूछेंगे तो इसका जवाब ये आ सकता है कि उसे 2021 के बाद के समय से रिलेटेड लिमिटेड जानकारी है और इसके द्वारा दिया जा रहा है आउटपुट पुरानी जानकारियों पर आधारित है। तो ये आप लोग देखेंगे। और गूगल chatbot वर्ड एआई की बात करें तो इसके पास इनपुट इंफॉर्मेशन को समझने और खंगालने के लिए एक अलग टाइप का एल्गोरिथम होगा और इसी यह सबसे अधिक रिलेवेंट जानकारी आउटपुट के रूप में प्रस्तुत करेगा और साथ ही इसकी ओपन रिसोर्सेज यानी इंटरनेट तक पहुंच होगी और जिसके चलते यह अपडेट और तत्कालीन जानकारी करंट की जानकारी भी दे पाएगा और जिसके चलते गूगल बार्ड का भविष्य चैट जीपीटी से ज़्यादा बेहतर दिख रहा है, क्योंकि यह सर्च इंजन की तरह काम कर सकेगा और पूछे गए सवालों का नेचुरल भाषा में अपडेटेड जवाब दे सकेगा। यानी कि कहने का सीधा सा मतलब आप लोग समझ लीजिए, अगर आप लोगों को पुराने मतलब आप सोचिए किताबों के आधार पर कोई क्वेश्चन लिखवाना है तो चैट जीपीटी से लिखवा सकते हैं और करंट से रिलेटेड अगर आप लोगों को कोई जानकारी चाहिए, कोई आंसर लिखवाना है तो आप लोग गूगल चैटबॉट का उपयोग कर सकते हैं। उदाहरण के लिए बता रहा हूँ। गूगल का क्या कहना है, ये गूगल का कहना है कि वे बार्ड को एक निर्णय और जिम्मेदार सर्विस बनाना चाहते हैं, लेकिन इसके द्वारा हानिकारक या आपत्तिजनक कंटेंट शेयर करने से रोकने के बारे में कंपनी से कुछ नहीं कहा है। और यानी ऐसे चैटबॉट का सकारात्मक इस्तेमाल तो ठीक है, लेकिन अभी सावधानी भी बरतने की ज़रूरत है। और इसके अलावा इस क्षेत्र में कंपटीशन भी बढ़ रहा है, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट और कुछ चीनी कंपनियां भी अपना एआई बेस्ड chatbot लॉन्च करने की मूड में है। ऐसे में इनकी बेहतर रेगुलेशन को लेकर भी विचार करने की ज़रूरत भी है। और आप देखिए कि इसका उपयोग होता है, दुरुपयोग होता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन आजकल इस तरह की टेक्नोलॉजी का दुरुपयोग ज़्यादा हो जाता है। और लेकिन आप लोगों को एक बात तो जानते होंगे आप लोग कि पहले हमारे पास इस तरह की सुविधा नहीं थी तो हमारा दिमाग तेज़ी से काम करता था। लेकिन जितनी सुविधाएं होती जा रही हम लोग उतने ही आलसी होते जा रहे हैं, उतना ही हमारा दिमाग कम काम करना शुरू करने लगा है। अब कोई भी अगर आपको गुणा भाग करना होता है, आप लोग तुरंत मोबाइल खोलते हैं, कैलकुलेटर खोलते हैं और सामने रखकर उस पर कर लेते हैं। पहले थोड़ा दिमाग चलाते थे आप लोग, तो दिमाग में थोड़ा सोचने समझने की क्षमता भी बढ़ती रहती थी। चलिए, तो यही है चैट जीपीटी का हाल। और बताइए, किसी टॉपिक के बारे में जानना हो तो उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।